नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं ITI COPA kya hai, full form of COPA, पूरी जानकारी हिंदी में आपको देने वाले हैं। कोपा क्या होता है, कोपा के full form क्या होते हैं, कोपा कितने दिनों का कोर्स है, कोपा करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कोपा करने के बाद आपको जॉब कैसे मिलेगा, सैलरी कितनी मिलेगी, पूरे डिटेल्स के साथ आपको मैं बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। चलिए आपको हम बताते हैं COPA kya hai, COPA course kya hai. कोपा में कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़ी जानकारी जैसे M S office, programming language, computer operating, basic hardware and software, data entry, Tally, IT, ETC कई चीज़ों की जानकारी दी जाती है आपको कोपा में। कोपा का full form क्या होता है तो देखिए, सी से कंप्यूटर, ओ से ऑपरेटर, पी से प्रोग्रामिंग, ए से असिस्टेंट, यानी computer operator programming assistant. COPA course करने के लिए क्वालिफिकेशन एंड फी क्या होना चाहिए आपको मैं अभी बताता हूँ। कोपा कोर्स जो है आपको एक साल की होती है। ITI COPA कोर्स में एज क्या होता है? ITI COPA trade में एडमिशन लेने के लिए आपकी न्यूनतम आयु चौदह वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु चालीस वर्ष होना चाहिए। अगर आप S C, S T, O B C category से आते हो तो आपको ऊपरी आयु सीमा से तीन वर्ष की छूट दी जा सकती है। ITI COPA course fees क्या होती है? प्राइवेट आईटीआई सालाना फी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये होती है, जो कि सरकार द्वारा तय की गई है। आपकी फीस इस बात पर निर्भर है कि आप किस प्राइवेट आईटीआई में एडमिशन लेने जा रहे हैं, वह किसी बड़े शहर में है या किसी छोटे शहर या गांव में है। मतलब कि कोपा कोर्स के लिए आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपये देने के लिए तैयार रहना होगा अगर आप प्राइवेट से आईटीआई करते हैं तो।
Career after COPA. COPA करने के बाद आपको कंप्यूटर के कंप्यूटर से जुड़े क्षेत्र में रोजगार मिलेगा, जैसे computer operator, computer lab, data entry, programming assistant ETC. इसके अलावा आप चाहे तो स्वयं का बिजनेस जैसे cyber cafe, computer classes, computer software and hardware आदि कर सकते हैं। दोस्तों, अब आपको हम बताएंगे ITI COPA की सैलरी कितनी मिलेगी अगर आप कर लेते हैं तो। ITI COPA के कोर्स को पूरा करने के बाद जब आप किसी कंपनी में ट्रेनिंग अप्रेंटिसशिप के लिए जाते हैं तो उस समय आपको छः से सात हज़ार रुपये हर महीने की सैलरी मिल जाती है। यह राशि सरकार द्वारा तय की गई है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे आप किसी सरकारी कंपनी में भी अगर करते हैं तो आज के डेट में महंगाई के अनुसार आपका छः सात हज़ार के जगह पे आपको आठ दस हज़ार मिल सकती है। ITI COPA कोर्स के बाद क्या करें? बहुत से छात्रों का यह बड़ा ही साधारण सा प्रश्न होता है कि ITI COPA कोर्स को पूरा करने के बाद क्या करें। ITI COPA करने के तुरंत बाद आप देखिए, आपके पास तीन रास्ते हैं। अगर आप चाहते हैं कि national institute of open schooling यानी कि एन आई ओ एस के माध्यम से आप अपनी बारहवीं कक्षा इंटरमीडिएट की पढ़ाई पूरी कर सकते हैं और तकनीकी शिक्षा के लिए आगे जा सकते हैं। नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट के लिए आप विभिन्न प्रकार के उद्योगों में अप्रेंटिस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। यह दूसरा रास्ता है आपका। तीसरा रास्ता है आपके पास ITI COPA कोर्स के सफल समापन के बाद आप आईटीआई में इंस्ट्रक्टर बनने के लिए शिल्प परीक्षण परीक्षण योजना में शामिल हो सकते हैं, आप उसमें बन सकते हैं। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, दोस्तों के पास शेयर भी करें। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।